ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं कुम्भ राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 अक्टूबर से 24 अक्टूबर यानि किन सात दिनों के आपकी राशी के महाराशी फलक के बारे में कि ये सात दिन आपकी राशी वालों के लिए किस प्रकार रहने वाले हैं जा दोस्तों ग्रहनक्षत्रों के साब से इन सात दिन बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महतपकून और शटीक जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं इसलिए इस वीडियो को आप सुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें दोस्तों वीडियो को अगर शुरू करें सबसे पहला से रिक्वेस्ट करते हैं धग्वान वज्रंग वली के सच्च वक्ति से वीडियो को एक्राइक अभी करें कमेंट्स बोक्स में जैंए वज्रंग वली अवश्च लिखें जस्से भग्वान वज्रंग वली का सिर्वाद आपको सीदे प्राब्द हो सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए 18 अक्टूबर से 24 अक्टूबर यानि किने 7 दिनों का यह महत पकोन समय दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्छा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तों यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्टा वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्रो के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तों यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेस प्रतिभा को जागरित करने में समय व्यातीत होगा विसेस कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ता खुसी रहेगी दोस्तों अपने उसुलों वे सिद्धान्तों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तों यह समय अपनी समझबूज वे बुद्धी मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल आपको विसेश सफलता प्रदान करेगा घर में मित्रो या महमानों का आगमन होगा तथा सभी सदस्य से आप से मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तो साती सात इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वज़े से किसी बाहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिये कि कोई अपना ही नजिदी की मित्र दोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविस्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए साथानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह समय किसी नजिदी की मित्र की नकारात्मक गती विदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखें दोस्तो कभी कभी किसी विसेस विसे को गहराई से जानने की इक्षा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परन्तु जादा आत्मक केंद्रित होने से इसका नकारात्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तो यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें तो कि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विद्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विद्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रकार का समझोता ना करें अन्यता रिजल्ट खराब हो सकता है अपने स्वयभाव को सहज वे संतुलित बना कर रखें क्योंकि गुस्से से परस्तितियां और अधिक बिगर सकती हैं कानूनी काम में भी आप ना उल्जें साफधन रहें दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परंतु समय रहते आप नकारत्मक परस्तियों को काबू में पा लेंगे जिससे पती पतनी में नजदी कियां बढ़ेंगी विवा संबंदित कारों में व्यस्तता भी बनी रहेगी दोस्तो साथि साथ अत्यादिक व्यस्तता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परंतु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेगा पती पतनी के आपसी संबंद अच्छे रहेंगे प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी दोस्तो बात अगर आपके व्यवशाय और केरियर की करें तो इस समय आपकी कोई ऐसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे व्यवशाय के कार रहें अभी लंबित ही रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी आफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुँश सकता है नौकरी में अपने टारगेट को पाने में आपको कामया भी भी हासिल होगी दोस्तो किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवस्थ से विचार विमस करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथ शाजेदारी की विवसाई के परतिस परदा में आपकी हार हो सकती है परन्तु इस तनाव को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के परती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्थ होगी नौकरी में प्रमोशन या फिर ट्रांसफर के आपके लिए योग बन रहे हैं दोस्तो यह समय कारेचित्र में कारों के बीच बीच में कुछ रुकावटे आ सकती हैं जिनकी वज़े से ओर्डर आदी पूरा करने में विलंब हो सकता है करमचारियों की गतिविदियों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं सावधान रहें दोस्तों साथी साथ यह समय मसीनरी वे तेल सम्मंदित व्यवसाय भरपूर मुनाफे कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही केंदिरित रखें परंतु हर काम में पेपर सम्मंदित कारों को पूरी तरह व्यवस्तित रखना आपके लिए अति आवशक है किसी प्रकार की इंकुआरी आदी बैठ सकती हैं सावधान रहें दोस्तों साथी साथ खानपान से सम्मंदित व्यवसाय धीरे धीरे व्यवस्तित होंगे अपने काम की क्वालिटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशक्ता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय आपका स्वास्त उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सावधानी पूरवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसंका बन रही है दोस्तों साती सात यूरीन इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती हैं तरल प्रधारतों का अधिक से अधिक आप सेवन करें गलत खान पान की वज़े से गैस वे पेट खराब होने जैसी समस्या उत्पन हो सकती हैं प्रकरतिक चीजों को अधिक से अधिक सेवन मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा